स्वागत है आपका किचिन अफ्चोंत्री मामे और आज की हमारी रेसिपी है सूजी हल्वा जी हाँ बहुत ही टेस्टी डिलीशियस और हेल्दी रेसिपी है और बहुत ही ट्रेडिशनल एक रेसिपी आज मैं आपको दिखाऊंगी तो अगर आपको सूजी से बनी हुई डिश पसंद है तो यह आपको बहुत जादा पसंद आएगी तो ट्रेडिशनल तरीके से सूजी का हल्वा कैसे बनाए चलिए देख लेते हैं शुरू करते हैं यहाँ पे मैंने सूजी लिया हुआ है 250 ग्राम्स और उसी के साथ मैं घी लिया हुआ है एकदम पी और 250 ग्राम्स या किश्मिश थोड़े से पिस्ता उनको ग्रेट करके रखाए हुए है यारी कि 25 ग्राम तक और 40 ग्राम यहाँ पे मैंने लिया हुआ है काजू नट्स तो चलिए बनाना शुरू करते हैं यहाँ पे एक तवा ले लिया है और उसमें मैंने पहले दो चम्मच यानिके दो टीब करेंगे और उसी के साथ साथ हम यहाँ पे पिस्ता को भी डालेंगे और आप देख सकते हैं धीरे-धीरे हम यहाँ पे पिस्ते को डाल रहे हैं तो आप कभी भी अगर ड्राइफ रूट्स फ्राइ कर रहे हैं तो फ्लेम को आप मीडियम से बहुत जादा लो पे रखे नहीं तो ये बहुत जादा जल्दी जल जाते हैं तो वो टेस्ट में अच्छे नहीं होते और अंदा तक fry भी नहीं होते यानि कि क्रिस्प नहीं होते तो इसी के साथ यहाँ पे हम डाल रहे हैं किश्मिश अभी सारे dry fruits हमने डाल दिये हैं अगर आपको कुछ इसमें से पसंद नहीं है तो आप ना डाले और कुछ अगर और पसंद है तो वो भी डाल सकते हैं यह बिल्कुल आपके पसंद के उपर डिपेंट करता है तो इनको हम एक मिनिट तक ऐसे दीरे-दीरे करके दीमें आज पे stir fry करेंगे और देखिए यह stir fry हो चुका है और किश्मिश ने थोड़ा सा घी अंदर चला गया है तो यह थोड़े-थोड़े करके फूल चुके है तो अब इनको दीरे-दीरे करके हम एक प्लेट में निकाल लेंगे कुछ इस तरीके से निकालने के बाद यहाँ पे हम हलवे के प्रोसेस की तरफ चलेंगे तो अगर आपको बहुत ही जादा अच्छा हलवा बनाना है तो उसका एक बेसिक प्रोसेस यह है तो जिस चीज का भी आप हलवा बना रहे हैं उसको अच्छे से भूनना है तो यहां पे हम सूजी का बना रहे हैं तो चलिए पहले एक बर्तन में हमने जो पहले से घी गरम करके रखा हुआ था उसको पूरा डाल देते हैं यहां पे अब यह पूरा घीस के अंदर चला गया है अब इसको मीडियम फ्लेम पे थोड़ा सा गरम होने के बाद इसमें हमने जो हरी वाली इलाइची रखी थी पहले से उसको थोड़ा सचमत से मैंने यहां पे स्मैश कर लिया और इसको उसके अंदर डाल दिया है ताके घी के अंदर इलाइची का फ्लेवर आ जाए अगर आप लोग खड़ी इलाइची नहीं यूज कर रहे हैं यानि के पावडर तो जाता है तो तोड़े से बबल सिसमें क्रियेट हो जाते हैं तो देखिए अभी पूरा जो घी है वो सूजी के अंदर चला गया है अब धीरे धीरे हम इसे फ्राइ करेंगे इसको हमें मीडियम टू लो फ्लेम पे ही करना है वरना सूजी जो है वो जल सकती है मीडियम टू ल चाहिए क्योंकि अगर हम छोड़ देंगे तो नीचे से यह जल जाएगा तो इसका कलर पूरी तरीके से ब्राउनिश की तरफ आ चुका है अभी इसके हंदर हम तीन कप पानी डालेंगे जी हां रेशियो आप समझ सकते हैं एक कप अगर आप सूजी ले रहे हैं तो उसके सा पानी डालने के बाद इसको उबालाने तक हमें मिलाना है ताकि इसके अंदर का जो सूजी हम हम फ्राई करने के बाद पानी डालेंगे तो थोड़ा सा लंस इसके अंदर क्रियेट हो जाता है तो इसको अच्छे से हम मिला देंगे ताकि यह बराबर से कुक्ट हो जाए तो और पानी जो है वो सूजी ने सुक कर लिया है और ये क्वंटिटी में डबल से जादा हो चुका है बहुत ही फूल चुका है और ये काफी हद तक कुक्ट भी हो चुका है तो इसको हम अच्छे से स्टर करते रहेंगे ताके निचला जो पोर्शन है वो तवे से चिपकना और चीनी मिलाने के बाद आप देख सकते हैं ये थोड़ा सा पतला होगा क्योंके चीनी भी करमिलाइस हो जाएगी और जब चीनी गलना शुरू हो जाएगा तो ये थोड़ा पतला होगा तो ये पतला होने के बाद भी इसे हम आज को धीमा ही रखते हुए इसे हमें धीरे- मिलाते जाना है ताकि पूरा सूजी के अंदर जो मिठास है वो अच्छे से फैल जाए अब देख सकते हैं इसका कलर भी बहुत बढ़ी आया है और जब आप इसे पकाएंगे तो इलाई जी की वज़े से इसकी स्मेल भी बहुत अच्छी आती है तो अभी धीरे-धीरे करके ज एक साथ मिला देंगे इसको लास्ट में इसलिए डाला क्योंके ड्राइफ्रूट्स को हमने फ्राइब किया हुआ था और उसके अंदर का जो क्रंचीनेस है वो खराब ना हो जाए इसलिए इसको हम लास्ट में मिलाएंगे तो इसको चलिए एक से डेर मिनिट तक मिलाने के बात हमारा जो सूजी का हलवा है वो एक दम अच्छे से बन चुका है एक दम बन के रेडी है यह हलवा यह वीडियो और यह चैनल पहली बार देख रहे हैं तो इस वीडियो के नीचे जो सब्सक्रिप्शन बॉक्स है उसको जरूर क्लिक कीजिए और उसके पास यो बिल एक पॉर्ट ऑनिक्स की पॉर्ट में यहां पे मैंने सूजी डाल दिया है और उसी के साथ यहां पे थोड़े से ड्राइफ रूट्स जो मैंने पहले से ही बचा के रखे थे उससे इसको अच्छे से गानिश कर लिया है तो चलिए एक तम टेस्टी हेल्दी और बहुत ही ट् अगर आपको यह वीडियो बहुत अच्छी लगी है तो जरूर जरूर सब्सक्राइब कीजिए यह चैनल फिर मिलते हैं एक नए रेसिपी के साथ